ओके तो भाई आज का SmackDown खत्म हो चुका और हमें आज का SmackDown को पर बहुत सारे चीज़ें देखनों को मिली ब्रेवाइट से रिलेटर साथी साथ हमें बहुत सारे कमाल के मैचेश भी देखनों को मिलें आज के SmackDown को पर एक जेकली क्या कुछ हो आएम जानते हैं सारा कुछ आज किस वीडियो के देखने तो बस हमारे चैनल पर अगर आप पहली वार आए तो भाई सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बहुत सारे वीडियो का फोटो देखा जा रहा था और यहां पर खुद जो कमेंटेटर थो ओभी इस बात को बल रहे थे कि ब्रेवाट डवली कंपणी छोड़का चले गया और मतलो हमें बहुत सारे ड्रीम मैचेश ब्रेवाइट के नहीं देखनों को मिलें बहुत सारे प इनको हार्ट में प्रोब्लंग duelी दोतीन साल से था पर दोतीन साल में हार्ट आटरेक नहीं आया था तो आप लोग कह सकते हो कि इनका जो डेट होया चाना की हो इनको इलनेस से जो प्रब्लंग था उससे रिकवरी यह कर गया ऐसा इसके बाद हमें नेक्स सो के उपर हमें मिश्टूरो वर्सेज ग्रेशन वालर के बीच में वन वियर मैस देखनों को मिलता और रेडिया थिंग सारे लोगों को बता होगा कि यह मैच पिसले स्मैकड़ून को पर भी ओफिसल हो गया था पर वाई इस मैच के अंदर हमें ऑस्टिन थियोरी देखनों को मिलेगा कि हमें और भाई उसके बाद इस मैच के अंदर कुछ भी नहीं बचा था 6-1-9 लगा कर इस मैच के अंदर हरा आज आते हैं ग्रेशन वालर को हमारे रेम इस मैच का क्वालिटी का बात करें तो भाई एक आवरेस समयस था बहुत खास नहीं था इस मैच के अंदर बुमेंच चैंपेस विल्ड के लिए मैच देखने हो मिलता जलीना वेगा वर्सिस योशी काई के विज़ें और अगर आपको पता होगा तो यह मैच भी पिसले स्मैकडाउन को पर है इस पर का स्मैकडाउन को पर वारे बहुत आए डिसकस्त नहीं करने वाला आवरेस समयस पर यह बड़ा कमाल का प्रोम था आज के स्मैकडाउन को यहाप करते हैं जिसको हम लोग कभी भूल नहीं सकते हैं कोडि रोस को इस फेसली मोटिवेट करने के लिए मतलो मोटिवेशन थोरा सा स्पीस देने के लिए आज के स्मैकडॉन उबर बुलाया गया था इसके पीचे का सबसे सिंपल रही जानी है कोडि रोस डबली रे कंपरी के निव हीरो है करेंट है में सबसे बड़ाई बेवी फेस से इसलिए इनको बुलाया गया था और उसके बाद हमें आज के स्मैकडॉन को उपर टेरी फंग का वीडो भी देखना हूं मिलता ब्रे वाइ करते हैं इसको ब्रे वाइट का फायर फ्लाइफ वाला हमें सो बेगरा देखने को मिलता बाई मतलब पूरा ब्रेवाइट के उपर ही मतलब आज के स्मैकडॉन पूरा था मुझे नहीं पता पर डब्री वाले हर बार स्मैकडॉन को उपर भारकोड भी दिखा रही थी आप देख सकते हैं फोटो के अंदर इसको आपको बताऊंगा इस एक्चली में इस बारकोड के अंदर था क्या इसको बाइस की अपर हमें वेलर वर्सेस एले नाइट के बीच में वान वीवर मैस देखने को मिलता है अगर हम लोग इस मैच का क्वालिटी का बात करें तो बहुत मतलब कमाल का रेसिरिंग देखने को में इस मैच के और भाई अगेन इस मैच के रिजल्ट से मैं बहुत जड़ायन है पि मतलब मैं क्या ही बोलू यार मतलब इस मैच के अंदर हमारे फिर से फीन वैलर हार चुके मुझे समयज में नहाता का डवली वालों को विक्टरी दिल मिलता है रिंग के अंदर खतम होते होते मितलब ऐसा लग रहा था कि सामने रिंग के अदर एक्ट्रीट को पर था दो की मेरे ख्याल से काफी अच्छा था ब्रेवाइट एक लेजंड थे हमारे दिल में हमेशा रहेंगे और चाहे कोई और यूटूबर भूल जाए पर भाह सारे प्रेवाइट के बारे में अपडेट भी बताना जो की सामको वीडियो आएगा आप लोग सारा लोग मिस्मत कीजिएगा